Hello friends, tasty cooking with Panna में आप सभी का स्वागत है। तो फ्रेंड्स, ये मैंने goras imali ली है। तो इमली दो तरीके की आती है, एक खट्टी वाली और एक मीठी वाली इमली। कहीं पे इसको Ganga imli बोलते हैं और कहीं पे तो इसको jungali jalebi भी बोलते हैं। तो ये कच्ची और पक्की दोनों तरीके की मैंने ले ली है। तो फ्रेंड्स, आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं मुझे कमेंट्स करके ज़रूर से बताइएगा। हमारे यहाँ तो इसको goras imali बोलते हैं। तो चलिए हम इसको पहले अलग कर लेते हैं। जो पक्की वाली है उसको हम अलग निकाल लेते हैं, क्योंकि आज जो हम रेसिपी बनाने वाले हैं वो कच्ची इमली की है। तो मैं जितनी भी पकी हुई इमली है उसको अलग निकाल देती हूँ। तो देखिए ये इतनी पक्की है, इसको हम ऐसे ही छिलके उतार के खाते हैं। और ये है, इसकी हम आज रेसिपी बनाने वाले हैं। तो चलिए हम इसकी रेसिपी बनाना शुरू करते हैं। तो फ्रेंड्स, मीठी इमली की रेसिपी बनाने के लिए सबसे पहले तो हमें इसको छील के उतार के इसके अंदर जो ब्लैक कलर के बीज आते हैं उनको हमें अलग कर देने हैं। तो आप देख सकते हैं जैसे मैं कर रही हूँ बस वैसे ही करना है आपको भी। तो ये देखिए मैंने एक इमली को इस तरह से अंदर से खोल के निकाल लिया है और इसके अंदर के जो बीज हैं वो भी हमें निकाल देने हैं। और इस तरह का अंदर से वाइट पोर्शन आता है, यानी कि वाइट फूल आता है, वही लेना है हमें। तो इसी तरह से हम सारी जो हमने इमली ली है उसको ऐसे ही बना के रेडी कर लेंगे पहले। तो ये प्रोसेस है वो थोड़ी सी लंबी हो जाएगी, तो मैं आपको एक ही इमली को इस तरह से करके दिखा देती हूँ फ्रेंड्स। उसके बाद मैं सारी इमली को ऐसे ही निकाल के रेडी कर लूँगी। ये देखिए दूसरा भी मैंने इस तरह से निकाल लिया है। तो चलिए हम मैं सारी इमली को इसी तरह से तैयार करके मिलती हूँ फिर आपको। तो लीजिए फ्रेंड्स, जितनी भी हमने इमली ली थी उसको हमने इस तरह से निकाल के रेडी कर लिया है। तो आप देख सकते हैं फ्रेंड्स, एकदम से वाइट, पिंक या फिर रेड ऐसे भी आते हैं अंदर से ये फूल। तो इसको मैंने निकाल लिया है। तो आपको इस रेसिपी के लिए कच्ची इमली लेनी है, पकी हुई इमली हो उसको आप ऐसे ही फूल तोड़ के खा सकते हैं। तो देखिए अच्छे से हमने इसको बना के रेडी कर लिया है। तो चलिए हम आगे की प्रोसेस करते हैं। अब इसके लिए हमें एक मसाला रेडी करना है। तो सबसे पहले मैंने ये कुछ लहसुन की कलियाँ ली है जो छिली हुई है, और ये मैंने भुनी हुई मूंगफली को ले लिया है। तो इसके मैंने कुछ छिलके उतार के लिया है, कुछ ऐसे ही है। तो आप चाहे तो छिलके के साथ भी ले सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा इस तरह से निकाल के लेंगे तो भी चलेगा। तो आधा चम्मच हम इसमें नमक डाल देंगे और चार मैंने हरी मिर्च ली है, तीखी वाली है तो मैंने चार ली है। आधा चम्मच जीरा, आधा चम्मच ही लाल मिर्च पाउडर, थोड़े से कड़ी पत्ता लेंगे। तो फ्रेश वाले कड़ी पत्ता थे तो मैंने ले लिए हैं। थोड़ा सा ही हम अदरक का टुकड़ा ले लेंगे एक इंच के बराबर।
तो ये सारे मसाले हमने रेडी कर लिए हैं, तो इसको हमें कूट के तैयार कर लेना है। अगर आप चाहें तो ये प्रोसेस मिक्सी में भी कर सकते हैं, लेकिन इस तरह से हमें दरदरा करना है इसको, तो हम कूट के ही कर लेंगे। अगर ज़्यादा मसाले रेडी करने होते हैं तो हम मिक्सी में कर लेते हैं, लेकिन कुछ थोड़ा सा ही मसाला चाहिए हमें, तो ऐसे कूट के भी आप कर सकते हैं। लीजिए, मसाला हमने कूट के रेडी कर लिया है, तो इसको हम निकाल लेंगे। तो फ्रेंड्स, इस रेसिपी में ये जो मसाला है वो बहुत ही टेस्टी लगता है, तो ज़रूर कीजिएगा। स्पेशल मसाला बनाने के साथ साथ हमने एक मीडियम साइज़ का प्याज और एक मीडियम साइज़ के टमाटर को भी काट के रेडी कर लिया है। तो चलिए हम इसको बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम गैस पे एक कढ़ाई ले लेंगे, उसमें हम डेढ़ से दो चम्मच तेल डाल देंगे। तो तेल मैंने बड़े चम्मच लिया है। अब हम इसमें आधा चम्मच राई डालेंगे, आधा चम्मच ही हम ज़ीरा लेंगे और इसको अच्छे से चटका लेंगे। फिर उसके बाद हमने जो प्याज को काट के रखा था वो प्याज डाल देंगे और प्याज को हम अच्छे से पकाएंगे। तो प्याज का कच्चापन चला जाए तब तक हम इसको अच्छे से पका लेंगे। प्याज हमारा पक के रेडी है। थोड़े से करी पत्ते भी इसमें डाल देंगे। फिर उसके बाद हमने जो टमाटर को काट के रखा है वो टमाटर भी हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से इसको मिक्स कर लेंगे। तो फ्रेंड्स, टमाटर आपका अच्छे से पका हुआ है तो वो ऐसे ही पक जाएगा, लेकिन अगर थोड़ा सा हार्ड टमाटर हो तो आप इसको ढक के एक दो मिनट के लिए पका दें। तो देखिए, मैंने इसको ढक के पका लिया है दो मिनट के लिए। तो टमाटर भी हमारा अच्छे से पक के रेडी हो गया है। इसको हम एक बार अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर हमने जो मसाला बना के रेडी रखा है वो मसाला लेंगे, उसमें से हम आधा मसाला इसमें डाल देंगे और जो बचेगा मसाला वो हम कोई और रेसिपी में यूज़ करेंगे। ये बहुत ही टेस्टी मसाला है। तो अभी के लिए हम इस सब्ज़ी के लिए जितना भी मसाला हमें चाहिए उतना हम डाल देंगे। देखिए, अच्छे से सारे मसालों को मिक्स करके पकाना है। अब बारी आती है हमें घर के कुछ मसाले डालने की। तो एक चम्मच मैंने धनिया ज़ीरा पाउडर डाल दिया है, आधा चम्मच ही हम गरम मसाले डालेंगे, थोड़ा सा हल्दी पाउडर। तो फ्रेंड्स, मसाले हमने पहले भी तैयार करके डाले हैं तो थोड़े ध्यान से डालना। थोड़ा सा ही हम इसमें लाल मिर्च पाउडर डाल देंगे, थोड़ा सा ही हम नमक डालेंगे। तो ऑलमोस्ट हमने जो मसाला डाल के रखा है उसमें थोड़े से मसाले थे, तो थोड़े थोड़े ही मसाले दूसरी बार भी हमें डाल देने हैं। फिर हमें इमली के जो फूल बना के रेडी किए थे वो फूल हम इसमें डाल देंगे और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। देखिए, मसालों के साथ अच्छे से मिला लिया है। तो अब हम इसको ढक के पकने के लिए छोड़ देंगे।
तो इसको दो मिनट तक अच्छे से पकने देना है। फिर उसके बाद फिर से हमें एक बार इसको अच्छे से मिक्स कर लेना है। तो इसी तरह से आपको ढकना है, फिर इसको मिक्स करना है। ऐसे दो तीन बार करके इस सब्ज़ी को अच्छे से पका लेना है। तो ये जो इमली के फूल हैं वो कई बार अच्छे से पकते नहीं हैं, तो थोड़ा थोड़ा करके हम इसमें पानी डालते जाएंगे। तो मैंने पहले दो चम्मच पानी डाल के पकाया, फिर उसके बाद भी दो चम्मच पानी डाल के अच्छे से सॉफ्ट होने तक इसको पका लिया है। तो फ्रेंड्स, ये हमारी सब्ज़ी बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स, आपको कैसी लगी ये सब्ज़ी की रेसिपी, आप इसको ज़रूर से एक बार ट्राई करके देखना, आपको बहुत ही पसंद आएगी। तो देखिए अच्छे से ये सब्ज़ी है वो पक के रेडी हो गई है। हम इस तरह से चेक करेंगे तो ये फूल है एकदम से टूट जाएंगे। तो देखिए ये सब्ज़ी है वो बन के रेडी है। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आपको मेरी ये गोरस इमली की रेसिपी, मुझे कमेंट्स करके ज़रूर से बताइएगा। तो फ्रेंड्स, आपके यहाँ इसको क्या बोलते हैं मुझे वो भी बताना। तो लीजिए फ्रेंड्स, हमारी चटपटी सी और बहुत ही टेस्टी सब्ज़ी बन के रेडी है। इस इस सब्ज़ी को आप रोटी, चपाती, पराठे सबके साथ खा सकते हैं और ये चावल के साथ भी बहुत ही टेस्टी लगती है फ्रेंड्स। तो एक बार इस सब्ज़ी को बना के ज़रूर से ट्राई करना। तो फ्रेंड्स, कैसी लगी आज की मेरी ये रेसिपी मुझे ज़रूर से बताइएगा। और अगर आपको रेसिपी पसंद आई हो तो मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को ज़रूर से सब्सक्राइब कर लेना। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं एक ऐसी ही नई और आसान सी रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.